अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चिकन handi seekh kabab masala की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं एकदम इजी वे में। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ ये रेसिपी बनकर तैयार होती है, एकदम डिलीशियस बनती है। तो रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है। तो रेसिपी पसंद आए प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो SCBRIBE कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने इस डिलीशियस से चिकन handi seekh kabab masala को कैसे बनाया। चिकन handi seekh kabab masala बनाने के लिए हमने यहाँ पर 700 ग्राम यानी 700 ग्राम चिकन का कीमा ले लिया है। तो चिकन मिन्स ले लिया है हमने, एकदम बारीक कीमा होना चाहिए। और अब हमें इसमें ऐड करना है वन टेबल स्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। और अब ऐड करेंगे पाँच हरी मिर्च बारीक चॉप की हुई। और अब ऐड करना है हमें एक बड़े साइज़ का प्याज हमने बारीक सा चॉप कर लें या फिर मिक्सी जार में डालकर हल्का सा ब्लेंड कर लें और फिर एक कपड़े में डालकर इसका पानी निकाल दें। तो इस तरह से प्याज आपको मिल जाएंगे। तो ये ऐड कर देना है। One teaspoon chaat masala powder, one teaspoon ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून कुटा हुआ धनिया, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर और वन टीस्पून हम यहाँ पर नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही करिएगा, जितना आप खाना पसंद करते हो। वन टेबल स्पून हम यहाँ पर भुने चने का पाउडर लेंगे, आप चाहें बेसन भी ले सकते हैं रोस्ट कर कर। और अब ऐड करना है वन फोर्थ टी स्पून मीठा सोडा यानी खाना सोडा। इससे कबाब एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे, क्योंकि ये चिकन के थोड़े से हार्ड हो जाते हैं, तो इसलिए हम इसमें मीठा सोडा ऐड कर रहे हैं जिससे कि कबाब एकदम सॉफ्ट से बन जाएँ। अब इन सभी चीज़ों को डालकर हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो पाँच मिनट आप अच्छे से मिक्स कीजिएगा। तो देखिए हमने कीमे को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आप इसको मैरिनेट कर कर भी रख सकते हैं एक से दो घंटे के लिए, या फिर ओवरनाइट रेफ्रिजरेटर में, या फिर आप हैंड टू हैंड भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर हैंड टू हैंड बना रही हूँ। तो देखिए थोड़ा सा हाथ गीला करेंगे पानी के साथ, और जितना बड़ा आपको कबाब बनाना है उतना पोर्शन ले सकते हैं कीमे का। तो यहाँ पर हम एक बॉल सी बनाएंगे और इस तरह से हाथों पर कबाब बना बनाएंगे। अगर आपके पास सीख नहीं है तो आप इस तरह से भी कबाब बना सकते हैं। तो एक हमने हाथ से बना लिया है, ये देखिए। अब आपको हम एक दूसरा मेथड बनाएंगे बताएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर एक पेंसिल ले ली है और एक फिर से एक बॉल बनाएंगे, जितना आप कबाब बड़ा या छोटा बनाना पसंद करते हैं। तो इस तरह से आप पेंसिल पर भी बना सकते हैं बहुत ही ईजीली। तो यहाँ पर मैंने आपको दो मेथड बताए, तो आप किसी भी तरीके से आप अपने कबाब बनाकर रेडी कर लीजिएगा। तो चलिए अब इनको फ्राई करते हैं। तो एक पैन में हमने ऑयल गरम कर लिया था, कबाबों को हमें फ्राई कर लेना है। तो एक एक मिनट दोनों साइड से हमें इनको फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है क्योंकि ओवर फ्राई हो जाएंगे तो फिर ये हार्ड हो जाएंगे। तो बस हल्के से ही हमें दोनों साइड से फ्राई करना है, एक एक मिनट लग जाएगा। तो यहाँ पर कबाब हमारे फ्राई हो चुके हैं, एक प्लेट में निकाल लेना है। और अब यहाँ पर देखिए हमने एक हांडी में ऑयल ले लिया जिसमें हमने कबाब फ्राई किए थे। और अब इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसको हमने एकदम बारीक चॉप कर लिया है।
ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हमें प्याज़ों को फ्राई करना है, मतलब गोल्डन फ्राई नहीं करना है, हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, पाँच मिनट लग जाएंगे बस, आ, हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, पिंकिश हो जाए, इतना करना है। और अब इसमें ऐड कर देना है वन टेबल स्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट, क्योंकि हमारे प्याज हल्के से सॉफ्ट हो चुके हैं। और इसको डालकर भी हमें थोड़ा सा भून लेना है एक से दो मिनट। और अब इसमें ऐड कर देना है हमें टमाटर। तो हमने यहाँ पर तीन बड़े साइज़ के टमाटर ले लिए हैं, जिसको हमने ग्राइंडर में डालकर हल्का सा ग्राइंड कर लिया है। एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाया है, इस तरह से थोड़ा सा मोटा मोटा रखना है। तो अब इनको भूनेंगे और टमाटर जल्दी से गल जाए तो इसके लिए हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो वन टीस्पून यहाँ पर मैं नमक ऐड कर रही हूँ। अब नमक डालकर हमें टमाटरों को बहुत अच्छे से भूनना है हाई फ्लेम पर, क्योंकि टमाटर का अगर कच्चा टेस्ट रह गया तो फिर ग्रेवी में टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो हमने ये देखिए बहुत अच्छे से इस तरह से इसको भून लिया है। तो अब इसमें हम कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून भरकर धनिया पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून कुटा हुआ धनिया, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च। अब मसालों को हम फ्लेम स्लो कर देंगे, थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। हाई फ्लेम पर नहीं करेंगे, हाई फ्लेम पर करेंगे तो मसाले जल जाएंगे। तो देखिए हमने मसालों को थोड़ा सा भून लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे हम हंड्रेड ग्राम फेंटा हुआ दही। अब दही डालकर मसालों को बहुत अच्छे से भून लें हाई फ्लेम पर। हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो देखिए यहाँ पर ऑयल सेपरेट हो चुका है, मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं हाफ कप पानी ऐड कर रही हूँ, ताकि इसमें जो मसालों की कोई खुशबू ना रहे। पानी मिक्स कर कर फिर बहुत अच्छे से हमें इसको एक बार से भूनना है, क्योंकि जितना अच्छा मसाला भूनेंगे ना उतना ही अच्छा कबाबों में टेस्ट आएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मसाला एकदम दानेदार सा भुनकर रेडी हो चुका है, ऑयल सेपरेट हो गया है। बहुत अच्छे से मसाला भुनिएगा तभी आपका जो handi kabab है एकदम डिलीशियस बनेंगे। तो अब इसमें हम कबाब ऐड कर देंगे। अगर आपको हमारी कोई भी कबाबों की रेसिपी चाहिए, डिफरेंट स्टाइल के कबाब, तो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर अच्छे से हमने देखिए मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे, क्योंकि हमने कबाबों को ज़्यादा फ्राई नहीं किया था, इसलिए इसको पकाने के लिए हम इसमें एक कप पानी ऐड कर रहे हैं ताकि कबाब भी पक अंदर से कुक हो जाएं। और देखिए थोड़ा सा हमें इसको मिक्स कर लेना है। अब इसको कवर कर देंगे हम पंद्रह मिनट के लिए स्लो टू मीडियम फ्लेम पर, ताकि अंदर से भी अच्छे से कुक हो जाए और बिल्कुल भी कच्चे ना रहें। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं स्लो टू मीडियम फ्लेम पर पकते हुए। थोड़ा सा हल्के हाथों से इसको मिक्स करेंगे।
तो बस कबाब हमारे यहाँ पर ऑलमोस्ट बन चुके हैं। तो अब इसमें वन फोर्थ कप हम फ्रेश क्रीम ऐड कर दें या फिर दूध की मलाई। यहाँ पर मैं दूध की मलाई का यूज़ कर रही हूँ। और पाँच हरी मिर्च ले लेना है, ये ऐड कर देंगे, मिक्स कर लेंगे। तो हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और इसको डालकर भी मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा इसको अगर चम्मच से नहीं हो रहा तो आप इस तरह से हिला भी सकते हैं, ऐसे मिक्स कर कर सकते हैं। अब इसको कवर कर देंगे हम पाँच से छः मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर। तो ये देखिए यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके थे और कबाबों को हमने स्लो फ्लेम पर पकने के लिए रख दिया था। अब एक बार से फिर से इसको मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरे धनिया। तो वन हैंडफुल हमने यहाँ पर कट किया हुआ हरे धनिया ऐड कर देना है। तो हमने यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मिक्स कर लिया है इसको इस तरह से। अब फ्लेम को बंद कर कर इस तरह से हमने थोड़ा सा छोड़ दिया था। यहाँ पर कबाब हमारे रेडी हो चुके हैं। तो लास्ट स्टेप देंगे, सिर्फ इसमें स्मोक लगाना है। तो एक कोयला गरम कर लिया है इसमें हमने और इसमें ऐड करेंगे ऑयल, बटर या फिर घी एक चम्मच और पाँच से छः मिनट हम इसको स्मोक लगने के लिए छोड़ देंगे। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, एकदम इन्हेंस हो जाएगा इसका टेस्ट जब आप इस तरह से स्मोक लगाएंगे। तो बस कबाब हमारे सर्व करने के लिए एकदम रेडी हो चुके हैं। ये देखिए इस तरह से आप इसको बना सकते हैं। अगर थोड़ी सी पतली ग्रेवी चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिएगा, बट ये इसी तरह से खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो आप इसको रुमाली रोटी के साथ या फिर ऐसे ही चपाती के साथ कैसे भी इसको सर्व कर सकते हैं, खा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें।
दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।